हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रांशु, सभी का स्वागत करता हूं CryptoVel की बिल्कुल फ्रेश वीडियो के अंदर। तो दोस्तों आप सभी के सामने फिर से हाजिर हो लेकर यहाँ पे bitcoin एंड अल्टकॉइन की सारी की सारी ताज़ा अपडेट। आज भी दोस्तों हम लोग करेंगे TECHNICAL ANALYSIS को, साथ ही यहाँ पे देखने वाले हैं ढेर सारी cryptocurrency न्यूज़ को। एंड आज वाकई में बहुत सारी न्यूज़ हैं जो कि आप लोगों के लिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो वीडियो को शुरू से पूरा जरूर देखिएगा। बाकी दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सबको रिमाइंड कराना चाहूँगा कि दोस्तों अगर अभी तक आपने TECHNICAL ANALYSIS के कोर्स में एनरोल नहीं करा है, आप सीखना चाहते हैं प्रॉपर तरीके से ट्रेडिंग को, तो ये कोर्स आप सभी लोगों के लिए स्पेशली तौर पर डिजाइन करा गया है, जहाँ पे कि आप बेसिक से लेकर एडवांस लेवल तक सारी चीज़ों को सीख सकते हैं और क्रिप्टो के साथ साथ फॉरेक्स, कमोडिटी, स्टॉक के अंदर भी ईजी तरीके से ट्रेडिंग यहाँ पे कर सकते हैं। इस कोर्स की अधिक जानकारी के लिए या फिर सिग्नल ग्रुप में ज्वाइन करने के लिए आप डायरेक्टली मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं मेरी इस email I D pixel snapshot at Gmail dot com के ऊपर, या फिर आप डायरेक्टली मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं मेरी इस Telegram I D at the rate CryptoVel के ऊपर। इन दोनों के अलावा मेरा कोई और एड्रेस यहाँ पे नहीं है। तो फाइनली दोस्तों हम लोग आ चुके हैं bitcoin के चार्ट के ऊपर। ये है bitcoin BitMEX का चार्ट जो कि हम हमेशा से लेते हैं। एंड यहाँ पर आप एक चीज़ को देख सकते हैं कि जो bitcoin है वो फाइनली हमारा जो मेन रेजिस्टेंस लेवल है उसको ब्रेक कर चुका है। जैसे कि मैंने लास्ट वीडियो में आपको बताया भी था कि bitcoin इस लेवल को जैसे ही ब्रेक करता है, क्योंकि कहीं ना कहीं bitcoin यहाँ पर एक बुल फ्लैग को डिज़ाइन कर रहा है और ये बुल फ्लैग मार्केट अगर ब्रेक करता है तो लगभग लगभग टारगेट आपका थर्टी फाइव थाउजेंड के आसपास यहाँ पे रहने वाला है, जिसमें से आप लगभग देख सकते हैं थर्टी फोर थाउजेंड तक मार्केट ऑलरेडी आ चुका है। एक अच्छा, अ, कह सकते हैं कि हमें ब्रेकआउट देखने को मिला है एक हेल्दी कैंडल और वॉल्यूम के साथ में। यहाँ पे भी फिलहाल में थोड़े से प्राइसेस में डिक-, अ, डिक्लाइंस आ सकते हैं, मे बी शायद थर्टी थ्री थाउजेंड या thirty three thousand five hundred, but वो भी हमारे लिए एक लॉन्ग की अपॉर्चुनिटी होगी, क्योंकि यहाँ से जो मार्केट है वो स्टिल अभी भी बुलिश की तरफ हमें देखने को मिलता है और करीबन करीबन हम, अ, यहाँ से टारगेट कर सकते हैं कि जो मार्केट है वो इस रेंज को यानी कि थर्टी सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड की रेंज को यहाँ पे जाके हिट कर सकता है। तो ये एक रेंज रहेगी जो कि अभी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। बेस जो अभी हमारा बनेगा वो है थर्टी टू थाउजेंड टू हंड्रेड का, मतलब यही वाला। प्राइसेस अगर पूरा डिक्लाइन भी कर जाते हैं, थर्टी टू थाउजेंड टू हंड्रेड को होल्ड करते हैं तो यहाँ से मार्केट थर्टी सिक्स थाउजेंड तक ईजिली फिर टेस्ट कर सकता है। क्या ये बुल रन की शुरुआत है, क्या ये चेंज हो गया? नहीं, इसको इतना जल्दी कह पाना थोड़ा सा मुश्किल होगा। देखिए अलग अलग लेवल्स हैं, जैसे आप bitcoin में थोड़ा ऊपर जाते जाएंगे, यहाँ पे सबसे पहले अभी थर्टी सिक्स का है, उसके बाद फिर फोर्टी थाउजेंड का है। फोर्टी थाउजेंड के ब्रेक होने के बाद आप थोड़ा श्योर हो सकते हो, लेकिन उसके ऊपर जब आप जाएंगे तो मार्केट को एटलीस्ट यहाँ पर लगभग लगभग सिक्सटी थाउजेंड को ब्रेक करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सिक्सटी थाउजेंड ब्रेक नहीं होगा तो आप किसी भी बुल रन में नहीं है। ये जस्ट हो सकता है कि एक तरीके से शॉर्ट बुल रन हो जो कि हमें सिक्सटी थाउजेंड तक मिलने के बाद प्राइसेस के अंदर डिक्लाइन देखने को मिले। और ये बहुत बार बहुत कॉमनली हमने देखा है दो हज़ार सत्रह में, दो हज़ार तेरह में। उसमें मैं किसी दिन एक सेपरेट वीडियो में आपको समझा दूंगा कि कैसे ये चीज़ें बनती हैं, लेकिन इसको कहते हैं डेड कैट बाउंस जो कि हमें देखने को मिल जाता है, जो कि प्रॉबेबली यहाँ पे हो सकता है। लेकिन इतने रेजिस्टेंस अभी मार्केट के पास है कि उसको ब्रेक कर पाना इतना ईजिली नहीं है। करंटली आप यही देख सकते हैं प्राइसेस नीचे भी डिक्लाइन करते हैं और यहाँ पे आते हैं तो थर्टी सिक्स का रेजिस्टेंस है। प्राइसेस डायरेक्ट ऊपर भी जाते हैं तो थर्टी सिक्स का रेजिस्टेंस और उसके बाद फोर्टी थाउजेंड या फोर्टी वन थाउजेंड का रेजिस्टेंस हमें देखने को मिलने वाला है। It means कि मार्केट के लिए भी एक लॉन्ग पे है जिसमें थोड़ा सा टाइम यहाँ पे लग सकता है। बट हाँ, अगर आप इस फॉलिंग वेज के अकॉर्डिंग बात करें तो इसका जो हाईएस्ट टारगेट है फोर्टी थाउजेंड तक का, यहाँ तक मार्केट को आना चाहिए और एटलीस्ट इसकी रिस्पेक्ट करने के। इसके बाद फिर यहाँ से रिजेक्शन मिलता है या इसको ब्रेक करके सिक्सटी थाउजेंड के एरिया के आसपास तक जाता है, वो हम उसी टाइम पे फिर डिसाइड यहाँ पे कर सकते हैं। इसके साथ हम लोग यहाँ पे बात करते हैं अपने ई एम ए रिबन के बारे में और यहाँ पे ऑफ कर लेते हैं सारी चीज़ों को। तो जैसे मैंने आपको बताया हमेशा कि ई एम ए रिबन बहुत इंपॉर्टेंट होता है, जब भी जो प्राइसेस हैं वो उसको स्ट्रगल कर रहे होते हैं, कहीं ना कहीं नीचे की तरफ गिरते हैं। लेकिन क्योंकि इस बार ई एम ए रिबन ब्रेक हुआ और ई एम ए रिबन ने एक अच्छा सपोर्ट भी दिया है, अगर आप इसको थोड़ा जूम करेंगे तो आप इस चीज़ में क्लियरली देख सकते हैं जहाँ से कि प्राइसेस में एक बहुत हेल्दी हमें ग्रो देखने को मिला। और ये जितने भी रिबन से ऊपर की तरफ क्रॉस हो रहे हैं, इट मीन कि वो कहीं ना कहीं इसको यहाँ पे हेल्प कर सकते हैं। एंड वीकली क्लोजिंग आने में तो ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्टर यहाँ पे बन जाता है, क्योंकि अगर हम लोग bitcoin के वीकली चार्ट के अंदर चलते हैं और इसको ऑफ कर दें यहाँ से फिलहाल में और इस चीज़ को देखें तो आप ये चीज़ देख सकते हैं कि मार्केट के लिए जो ये नीचे वाला लाइन है twenty eight thousand eight hundred, जिसको ऑलमोस्ट मैं बहुत टाइम से बता रहा हूँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और जिस तरीके से यहाँ पे हमें क्लोजिंग देखने को मिली थी, अगर मैं इसको ऑफ करता हूँ, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक बहुत अच्छा सपोर्ट था जहाँ पे भी मैंने कर्सर रखा है thirty four thousand three hundred पे, जिसको कि पिछले वीक ने क्लोज करा था। तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है कि इस वीक की जो क्लोजिंग है, जो कि मंडे सुबह साढ़े पाँच बजे होगी इंडिया टाइम के अकॉर्डिंग, वो एटलीस्ट एटलीस्ट यहाँ पे थर्टी फोर थाउजेंड थ्री हंड्रेड के ऊपर हो। अगर ऐसा होता है तो आप इसको एज अ बुलिश इंगल्फिंग कह सकते हैं और ये कह सकते हैं कि हमें शॉर्ट टर्म के अंदर ट्रेंड के अंदर चेंजेस देखने को मिल जाएंगे और मे बी ये जो ट्रेंड है ये कंटिन्यू करते हुए हमें फोर्टी एट थाउजेंड से सिक्सटी थाउजेंड के बीच में आने वाले कुछ शॉर्ट टर्म या कुछ महीनों के अंदर जाता हुआ मिल सकता है। लेकिन उससे पहले थोड़ा कहना मुश्किल होगा। लेकिन जैसे मैंने लास्ट टाइम भी बताया था, वॉल्यूम गिर रहा है एंड जब कभी वॉल्यूम गिरता है ह्यूज ब्रेकआउट आने वाला होता है, तो आप उसका तैयार हो सकते हैं। ब्रेकआउट किस तरफ आएगा ये कहना अभी फिलहाल में मुश्किल है, पर जो सिम्टम्स और जो सिनेरियोस अभी लग रहे हैं उसके हिसाब से अपसाइड की प्रोबेबिलिटी यहाँ पे ज़्यादा बन जाती है। वहीं पर हम लोग बात करते हैं आरएसआई के बारे में, तो वन डे के अंदर अगर आप देखें तो यहाँ पे आरएसआई बहुत अच्छा दिख रहा है। आरएसआई ने एक बहुत ही शानदार तरीके से ब्रेकआउट भी करा है। यहाँ पे आरएसआई कहीं ना कहीं इसके ऊपर अगर होल्ड करता है तो ऊपर निकल सकता है। सिक्सटी के ऊपर आने के बाद आप और ज़्यादा बुलिश यहाँ पे आरएसआई के ऊपर यहाँ पे हो सकते हैं। वहीं पे हम लोग बात करते हैं मैकडी के बारे में, तो मैकडी का क्रॉसओवर हो चुका है। जैसे मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि इसका क्रॉसओवर आना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पे क्रॉसओवर अगर नहीं होगा और प्राइस या आपको मैकडी का क्रॉस नहीं मिलेगा तो यहाँ पे कहीं ना कहीं इस तरीके का कोई भी रिजेक्शन देके मार्केट नीचे की तरफ गिर सकता है, यानी कि इस तरीके से। और ये क्रॉसओवर हो गया, इट मीन कि ये बहुत ज़्यादा है, एक हेल्दी चीज़ है जहाँ पे कि आपको मार्केट के मोमेंटम अच्छे मिलेंगे। अब बस हमें इस पिछली बार जितना जो वॉल्यूम हमें जनरेट हुआ था हिस्टोग्राम में, ऐसा वॉल्यूम इस टाइम पे भी चाहिए, क्योंकि इस टाइम पे अभी भी जो वॉल्यूम्स आ रहा है वो कम है और वॉल्यूम जिस हिसाब से हिस्टोग्राम का बढ़ेगा, इट मीन कि आपका बाइंग प्रेशर जो होगा वो उतना ज़्यादा आएगा और आपको प्राइसेस के अंदर उतना ज़्यादा परफॉर्मेंस और मोमेंटम देखने को मिलेगा। अब क्योंकि डेली कैंडल्स से तो इनमें टाइम लगेगा डेवलप होने में, मे बी चार दिन पाँच दिन के आसपास, लेकिन जो वीकली क्लोजिंग आती है उसके लिए यहाँ पे चीज़ें इंपॉर्टेंट हो जाती हैं।
इसके बाद अगर बात करते हैं हम लोग bitcoin के सीएमई फ्यूचर चार्ट के बारे में, तो इसमें मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि मार्केट जो है वो कहीं ना कहीं इस पोजीशन पे है और यहाँ पे जो इसका हाई है वो थर्टी फाइव थाउजेंड के आसपास है, जो हमने बुल फ्लैग का भी नापा था तो वहीं पे सेम होने वाला है। नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पर डोमिनेंस के बारे में, तो डोमिनेंस बहुत ज़्यादा ही स्ट्रगल कर रही है वो अप डाउन अप डाउन चीज़ों में। अगर मैं इसको पूरी तरीके से रिमूव कर देता हूँ और हम आते हैं वीकली के अंदर, तो यहाँ पे वीकली से डेली में आ जाते हैं क्योंकि वीकली में बहुत ज़्यादा छोटा मोमेंटम हमें देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे आप एक चीज़ ऑब्जर्व कर सकते हैं कि नीचे की जो ट्रेंड लाइन है वो मार्केट को होल्ड तो कर रही है, लेकिन ऊपर की जो ट्रेंड लाइन है वो कहीं ना कहीं मार्केट को इस तरह स्क्वीज आउट कर रही है। चाहे तो आप इसको थोड़ा यहाँ से ले सकते हैं और ये आपको एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल के फॉर्म में देखने को मिल जाती है जिसका ब्रेकआउट बहुत ही जल्द आने वाला है, यानी कि इसका लास्ट पॉइंट चार अगस्त है, तो मे बी मुझे लगता है कि इस वीक एंड के आसपास तक हमें ब्रेकआउट देखने को मिल जाएगा। लगभग लगभग पच्चीस से पच्चीस तो हम ये कह सकते हैं, लगभग कह सकते हैं कि पच्चीस से सत्ताईस तारीख के बीच में। अब इसके जो चांसेस है वो हाईली तो डाउन साइड के ही हो सकते हैं, क्योंकि मार्केट क्योंकि किसी आ, किसी ना किसी वे में अगर आप देखें तो ये बियर पेनेंट की तरह हमें देखने को मिल जाता है। बट फिर भी आप हमें यहाँ पे हमेशा अपनी तरफ से दोनों तरफ की जो चांसेस होते हैं उनको देख के चलना चाहिए। तो अपर चांसेस की बात करें तो हम वेट करेंगे 48.50 के आसपास का ब्रेक होने का, क्योंकि ये ब्रेक होगा तो आपको एक हेल्दी अपसाइड ग्रोथ मिलेगी। और अगर डाउन साइड की यहाँ पे बात करते हैं तो कम से कम हमें यहाँ पे जो ब्रेकआउट चाहिए वो 44.25 के नीचे चाहिए, तो ये एक इंपॉर्टेंट लेवल होने वाला है। वहीं पर बात करते हैं इसके लेंथ की, तो यहाँ से अपर ब्रेकआउट अगर हमें देखने को मिलता है तो यहाँ पर आपको जो मार्केट कैप है डोमिनेंस मतलब वो 56 तक जाती हुई मिल जाएगी। एंड अगर डाउन साइड की ही सिमिलर बात करें तो यहाँ पर ये डाउन नीचे आ सकती है 37 तक, और अगर ये नीचे की तरफ गिरती है bitcoin डोमिनेंस, इस मीन की आपको अल्ट के अंदर हैवी रैली देखने को मिलेगी। और यहाँ से अगर अल्ट सीजन ऊपर जाता है यानी कि bitcoin की डोमिनेंस, तो bitcoin के चांसेस होंगे कि वो उसको फॉलो करके ऊपर की तरफ जाएगा, जहाँ पे कि अल्ट्स में रिएक्शन थोड़ा आ, कह सकते हैं न्यूट्रल हो सकता है या फिर थोड़ा सा बियरिश हो सकता है, लेकिन एक पॉइंट पे पहुंचने के बाद हमें अल्ट्स में भी रैली देखने को मिलेगी। और ये वाला पर्सपेक्टिव हो सकता है आने वाले टाइम में हमें लगभग लगभग 2017 वाला ये जो सिनेरियो था इसके ये प्ले आउट होते हुए मिले। मतलब आपको ये जो पहला वाला डंप इसमें मिला था, आप इस डंप को इससे को रिलेट कर सकते हैं ये वाले डंप से, और इसके बाद मार्केट ने फिर से जब रिकवरी दी लाइक uh, इस तरीके से, तो मार्केट में पॉसिबिलिटी कि यहाँ से रिकवरी आए एंड then फिर डंप आए, और ये जो डंप होगा ये कहीं ना कहीं bitcoin को uh, या कह सकते हैं अल्ट सीजन को यहाँ पे ट्रिगर करने का हेल्प करेगा। वहीं पे हम लोग बात करते हैं अदर डोमिनेंस के बारे में, यानी कि अल्ट कॉइन की जो डोमिनेंस है ऑलरेडी हमने बहुत ज़्यादा इसमें ड्रॉस कर रखे हैं उस टाइम पे, एंड कहीं ना कहीं ये स्ट्रांगली अब वापस से अपवर्ड मोमेंटम लेना इसने स्टार्ट कर दिया है। और अगर आप थोड़ा क्लोजली मॉनिटर करें तो यहाँ पर हम लोगों को एक head and shoulder, shoulder head और ये शोल्डर देखने को मिल जाता है, जिसके अकॉर्डिंग अगर बात करी जाए तो मार्केट की जो हाइट है अल्ट कॉइन की वो हमें देखने को मिलती है अराउंड 12.65, यानी कि अभी आपके पास जो अल्ट्स के अंदर अपॉर्चुनिटी है वो अच्छी है। आप जो भी अल्ट अभी प्रेफर करते हैं वो आपको एक बेटर कह सकते हैं कि मोमेंटम इस टाइम पे आप। अगले दोस्तों अगर कॉइन की बात करें तो ये है दोस्तों इथेरियम, एंड इथेरियम में लास्ट टाइम जो हमें फॉलिंग वेज देखने को मिला था वो फाइनल यहाँ पे ब्रेकआउट हो चुका है। एंड लास्ट में मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है और ये बहुत ज़्यादा क्रूशियल होता है, क्योंकि रेजिस्टेंस अगर ब्रेक हो जाएगा तो आपको एक अच्छा मोमेंटम मिलेगा। और फॉलिंग वेज के टेक्निकल्स के अकॉर्डिंग यानी कि टेक्निकल पैटर्न्स के अकॉर्डिंग इसकी जो हाइट है वहाँ तक प्राइसेस को टेस्ट करना चाहिए। एंड लास्ट टाइम मैंने आपको ये भी बताया था कि मार्केट के लिए 2000 का एरिया बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये ब्रेक होता है तो मार्केट को दो टारगेट्स मिलेंगे। सबसे पहला है 2200 जिसके बहुत करीब मार्केट आ चुका है, एंड दूसरा टारगेट मिलेगा 2400। तो आप, आप इसके लिए रेडी यहाँ पे रह सकते हैं। और अगर शॉर्ट टर्म में मार्केट यहाँ से गिरता भी है तो ये जो 2000 डॉलर का लेवल है ये इसको एक अच्छा सपोर्ट देगा, जहाँ से मार्केट को वापस से बाउंस देखने को मिल सकता है। तो आप इसको इस तरह कह सकते हैं कि मार्केट यहाँ से आके 2400 तक अपने मोमेंटम को शिफ्ट यहाँ पे कर सकता है। और अगर ये चीज़ होती है तो उसके बाद मार्केट कहीं ना कहीं यहाँ पे एक डबल बॉटम जैसा सिनेरियो बना लेगा, जहाँ पे कि 2400 तक तो नहीं, पर अगर थोड़ा मार्केट ऊपर जाता है 2600 डॉलर तक, तो ये एक डबल बॉटम होगा जिसके अकॉर्डिंग जितनी हाइट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है, जैसे कि अगर हम इसकी हाइट को यहाँ से यहाँ तक नापें तो लगभग मार्केट 53% वहाँ से जंप ले सकता है और ये जंप आपको मिलेगा लगभग 3600 डॉलर के आसपास देखने के लिए। और हमें पता है कि अभी अगस्त के अंदर जो इथेरियम की E I P one five five है उसकी भी अपडेट यहाँ पे आने वाली है। प्लस यहाँ पे बात करते हैं तो इंडिकेटर्स हमें पॉजिटिवली ही देखने को मिल रहे हैं फिलहाल के टर्म्स में, आ, चाहे वन डे का भी टर्म हो तो मैकडी का भी क्रॉस ओवर हो गया, आर एस आई भी थोड़ा ऊपर है, 60 के ऊपर आता है तो हमें और ज़्यादा कंफर्मेशन मिल जाएगा। और अगर ये सेम चीज़ प्ले आउट हो जाती है इस कंडीशन में तो आप ये चीज़ मान सकते हैं कि मार्केट को एक अच्छा मोमेंटम देखने को मिलेगा। इवन that आप चाहें तो यहाँ ऊपर से भी लाइन लगा सकते हैं, ये थोड़ा सा एक रेजिस्टेंस पॉइंट रहेगा हमारे लिए बड़ी टाइम फ्रेम का, और ये वाला रेजिस्टेंस पॉइंट यहाँ पे ब्रेक हो जाता है तो हमें डबल कंफर्मेशन फिर यहाँ पे देखने को मार्केट की तरफ से मिल जाएंगे। नेक्स्ट यहाँ पे हम लोग बात करते हैं तो यही इथेरियम का चार्ट है, इथेरियम फ्यूचर्स। I think अभी तो ये बंद हो गया और जब भी खुलेगा तो यहाँ पे गैप रहेगी जिसको कि मे बी शायद इथेरियम पहले फिल करें और फिर आगे की तरफ यहाँ पे बढ़ सकता है। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं लाइटकॉइन के बारे में। सिमिलर सा इसका भी चार्ट है जो मैंने आपको लास्ट टाइम बताया था कि मार्केट के पास ये वाला लेवल बहुत ज़्यादा क्रूशियल है, इसको ब्रेक करता है तो मार्केट कहीं ना कहीं ऊपर फिर 140 डॉलर तक टेस्ट कर सकता है। मार्केट ऑलरेडी आपका 127 तक आ चुका है जो कि एक अच्छी बात है। अगर वापस से डीप में कोई एंट्री मिलती है तो हम उस एंट्री को ले सकते हैं और कहीं ना कहीं मार्केट को 140 डॉलर तक ट्रेड यहाँ पे फिर कर सकते हैं। नेक्स्ट कॉइन की बात करें तो ये है चेन लिंक, जिसका मैंने आपको लास्ट टाइम बताया था मार्केट मूवमेंटम दे सकता है और ये वाला जो टारगेट है शॉर्ट टर्म में ये हमें एक्सपेक्टेड है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो प्राइसेस हैं वो ऑलरेडी हिट कर चुके हैं। यहाँ से थोड़ा बहुत प्राइसेस नीचे ड्रॉप कर सकते हैं तो आपको 16 डॉलर से लेकर 16 की जो रेंज है 15 टू 16 डॉलर की, उसके बीच में आपको री एक्यूमुलेशन मिल जाएगा। और फाइनली जैसे हमें 17.5 डॉलर का लेवल ब्रेक होता हुआ मिलता है, आप टारगेट्स के ऊपर 20 डॉलर तक यहाँ पे शिफ्ट कर सकते हैं और ये एक अच्छा आपको मोमेंटम मिलेगा। बट ये सारे कॉइन जो है ये लगभग bitcoin और इथेरियम के साथ में चलते हैं, अगर वो पंप करेंगे तो डेफिनेटली ये भी करेंगे। तो अभी आपके लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है। बाकी हम लोग इसमें फोर्टीन डॉलर के नीचे नहीं रुकेंगे, 14.5 वो एक ऐसा लेवल है जिसके नीचे अगर प्राइस चले जाता है लिंक में, then वहाँ पे फिर चीज़ें बियरिश हो जाएंगी। और ये वाला जो लेवल है ये भी थोड़ा सा कॉशियस है, तो अगर आप अभी डिप में एंट्री नहीं लेना चाहते हैं तो आप इसके ब्रेक के बाद फिर वेट कर सकते हैं। जैसे ही मार्केट यहाँ पे रुकता है इस तरीके से फिर आपको एक और नई एंट्री देखने के लिए मार्केट में मिल जाएगी।
वहीं पे बात करते हैं BNB के बारे में, जिसमें मैंने लास्ट टाइम बताया था, बट लास्ट वीडियो में हमने बात भी करी थी कि मार्केट इसको ब्रेक करके ऊपर जा चुका है, तो अभी ये इतना सेंसिबल नहीं लगता है और कहीं ना कहीं मार्केट यहाँ पे एक हेड एंड शोल्डर का पैटर्न भी डेवलप करा हुआ है, तो आप उसको भी चेक यहाँ पे कर सकते हैं। हालांकि अभी तक इसका कोई ब्रेकआउट हमें देखने को नहीं मिला है एंड ये वाली ट्रेंड लाइन स्टिल यहाँ पर है, आप थोड़ा ऊपर नीचे कर सकते हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि BNB को लगभग तीन सौ तीस डॉलर ब्रेक करना इसेंशियल हो जाता है। इस शॉर्ट टर्म में मार्केट डेफिनेटली मोमेंटम दे सकता है, हो सकता है अभी प्राइसेस हमें टू नाइन्टी के आसपास देखने को मिल जाए, टू नाइन्टी नाइन्टी फाइव, और यहाँ से मार्केट थ्री हंड्रेड तक, तो ये एक शॉर्ट टर्म ट्रेड आपको देखने को मिल जाएगा। लेकिन अगर आपको थोड़ा BNB में लॉन्ग खेलना है तो वेट कर सकते हैं थ्री थर्टी के ब्रेक होने का। नेक्स्ट कॉइन की बात करें तो यह है XRP, जिसने रिकवरी अच्छी दी है। हमारा हालांकि जो लेवल था उसको टेस्ट नहीं कर पाया मार्केट एंड यही पे रेजिस्टेंस ब्रेक करके मार्केट ऊपर आया है, क्योंकि अब मार्केट अपने मेजर लेवल को ब्रेक कर चुका है, तो चांसेस है कि मार्केट अगर फॉल करता है तो भी मार्केट इस लेवल को रिस्पेक्ट कर सकता है और यहाँ से मार्केट कहीं ना कहीं ऊपर 0.65 के आसपास आके टेस्ट कर सकता है। और ये फिर एक क्रूशियल लेवल होगा जहाँ से हमें फिर डिसीजन लेना होगा, जिसको कि हम बाद में यहाँ पे डिसाइड कर सकते हैं। यहीं पर अगर बात करी जाए तो यहाँ पे आपको मेजोरिटी आप इस चीज़ को देख सकते हैं कि इसका ब्रेकआउट हो गया है और ये ब्रेक होने के बाद मार्केट आपका 0.65 के आसपास यहाँ पे ट्रेड कर रहा है। नेक्स्ट वन की अगर दोस्तों बात करें तो ये है दोस्तों NEO, और NEO में आप एक चीज़ क्लियरली देख सकते हैं जो लास्ट में मैंने आपको बताया था कि मार्केट अगर इसको ब्रेक करता है, ऊपर होल्ड करता है, आपके लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी बन सकती है। मार्केट ऑलरेडी इसको ब्रेक कर चुका है बट अभी तक होल्डिंग पीरियड नहीं आया है। होल्डिंग पीरियड का मतलब है कि मार्केट यहाँ पे दोबारा आएगा, तो यहाँ पे मार्केट का लेफ्ट शोल्डर हेड और यहाँ पे राइट शोल्डर बनेगा, जिससे कि आप हेड एंड शोल्डर कह सकते हैं। और जितनी हाइट मार्केट ने यहाँ से दी है ट्वेंटी टू परसेंट, वो आपको उसके ब्रेकआउट के बाद से मिल सकती है, जहाँ पे मेजोरिटी टारगेट 36 डॉलर तक आप यहाँ पे लेके चल सकते हैं। तो मैं ये कह सकता हूँ कि अभी मार्केट को फॉर्म होने दीजिए, ये अगर हमें 29 या 20, ट्वेंटी, मतलब 29 से 30 के बीच में मिलता है तो एक बेटर डील NEO में हमें मिल सकती है, जो हमें 36 डॉलर तक का एक टारगेट यहाँ पे फिर दे सकती है। नेक्स्ट बात करते हैं डॉट के बारे में। डॉट थोड़ा सा अभी रेजिस्टेंस के ऊपर है, हालांकि यहाँ पे हमारे पास वही हेड एंड शोल्डर वाली कहानी है जो कि ब्रेक हो चुकी है और इसी पोजीशन के ऊपर मार्केट थोड़ा सा टाइम यहाँ पे बिताने की कोशिश कर रहा है। It mean कि मार्केट यहाँ पे होल्ड करने की कोशिश कर रहा है। तो अराउंड अगर मार्केट थर्टीन पॉइंट थर्टीन डॉलर के ऊपर ही लगभग अगर होल्ड कर लेता है तो मार्केट का नेक्स्ट मोमेंटम सिक्सटीन डॉलर के लिए यहाँ पे जा सकता है, सिक्सटीन टू सेवनटीन डॉलर, जिसके लिए बिल्कुल मिस मत करना अगर कोई बुल रन मिलता है। हाँ, डेफिनेटली अगर प्राइसेस आपका ट्वेल्व डॉलर या ट्वेल्व पॉइंट टू डॉलर के नीचे जाते हैं तो फिर हमें एग्जिट होना होगा, उसके ऊपर हमें कोई इशू नहीं है, उसके ऊपर हम लोग ट्राई कर सकते हैं कि मार्केट 16.9 को हिट यहाँ पे कर लें। नेक्स्ट कॉइन की बात करें तो यह है bitcoin कैश, जिसका मेजर लेवल यहाँ पे ब्रेक हो चुका है आराम से यहाँ पे, तो अभी के लिए आप टारगेट 474 का रख सकते हैं। शॉर्ट टर्म टारगेट है, कोई भी डिप आता है तो वही हमारे लिए बाइंग अपॉर्चुनिटी, जैसे बाकी सारे कॉइन में हमने डिस्कस यहाँ पे करा है। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं सोल के बारे में। तो सोल ने भी आ, कह सकते हैं बढ़िया परफॉर्मेंस दी है, ब्रेकआउट दे चुका है ऑलमोस्ट। तो यहाँ पर अगर हमें कोई दोबारा से वही डिप डाउन मिलता है 27 के आसपास तो हम 30 31 तक के टारगेट्स को सेट यहाँ पे फिर कर सकते हैं। एंड लास्ट अगर कॉइन की बात करें तो ये है कार्डानो। कार्डानो ने अभी तक ब्रेकआउट नहीं दिया है। कार्डानो में एक चीज़ बुलिश है, वो है इसका हेड एंड शोल्डर, जो कि यहाँ पे शोल्डर, यहाँ पे हेड और यहाँ पे शोल्डर डेवलप हो रहा है, लेकिन उसका ब्रेकआउट अभी नहीं हुआ है, तो आपको उसको थोड़ा सा चीज़ यहाँ पे करना होगा। इन सारे ड्रॉइंग को अगर मैं हटा दूँ तो आप थोड़ा सा यहाँ पे क्लियरली देख पाएंगे कि मार्केट के अंदर एक हेड एंड शोल्डर यहाँ पे बन रहा है। इस लाइन को आप एडजस्ट कर सकते हैं आपकी नीड या रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग। अगर इसके साथ यहाँ पे बात करी जाए तो यहाँ पर आप इस लाइन को भी ड्रॉ कर सकते हैं और इस लाइन के ड्राइंग के अकॉर्डिंग तो मार्केट ने जो है वो ब्यूटीफुल तरीके से ब्रेक दे दिया। सिर्फ थोड़ा सा रिट्रेसमेंट है, ये अगर प्रॉपर्ली हो जाता है तो मार्केट आने वाले टाइम में हमें 1.3, 1.4 और 1.51 की जो रेंजेस हैं उस तक यहाँ पे दिख सकता है। फाइनली जो आ, कह सकते हैं ADA कॉइन है वो बहुत अच्छा यहाँ पे एक सपोर्ट लेके बैठा हुआ है। इस वाले जोन को अगर आप थोड़ा सा हाईलाइट करते हुए देखेंगे इस वाली पोजीशन के ऊपर, it means कि अगर मार्केट को यहाँ से चेंज होना है या अपसाइड जाना है तो ये रेंजेस से स्टार्ट करना होगा। हालांकि इसमें भी आपको बहुत सारे रेजिस्टेंस देखने को मिलेंगे। सबसे टॉप रेजिस्टेंस तो 1.5 के आसपास ही है, तो वहाँ तक भी अगर प्राइस जाता है और रिजेक्शन मिलता है तो एक वर्स्ट सिनेरियो हो सकता है। उसको ब्रेक होना इंपॉर्टेंट रहेगा ताकि हम लोगों को एक तो ये फॉलिंग वेज या फिर आप कह सकते हैं डाउन चैनल का जो फायदा है वो वहाँ पर मिल जाए, प्लस यहाँ पे जो डबल बॉटम बनेगा इसको भी हम फिर प्ले आउट करता हुआ देख सकते हैं। और इसकी हाइट के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें, जब भी मार्केट इस लेवल को ब्रेक कर पाता है तो लगभग लगभग मार्केट आपको 1.9 यानी कि 2 डॉलर के आसपास जाता हुआ मिल सकता है। बट अभी शॉर्ट टर्म के हिसाब से बात की जाए तो आपके पास हेड एंड शोल्डर है जिसको आप प्ले आउट कर सकते हैं, और हेड एंड शोल्डर की हाइट के अकॉर्डिंग ही अगर हम टारगेट सेट करें तो लगभग 1.38 डॉलर के आसपास तक मार्केट यहाँ पे मोमेंटम दे सकता है। तो बस दोस्तों यही थे सारे पॉइंट, मैंने आपको सारी चीज़ें बता दी है। आप अपने चार्ट्स में जाकर इनको ड्रॉ कर सकते हैं ताकि आप ईजी तरीके से इन सभी चीज़ों को यहाँ पे समझ पाएँ। तो बस दोस्तों इतना ही थे पॉइंट, अब चलते सीधे अपनी न्यूज़ पे। सबसे पहले दोस्तों हमें जो न्यूज़ देखने को मिल रही है वो मिल रही है रेडिट कम्युनिटी की तरफ से। एंड रेडिट कम्युनिटी ने बेसिकली एक इथेरियम के ऊपर अपने टोकन्स ही इशू करे थे जिसे ये लोग कहते हैं कम्युनिटी पॉइंट्स। आप उनको पॉइंट्स की तरह ही मान सकते हो, जो भी कम्युनिटी मेंबर्स हैं वो एक दूसरे में शेयर यहाँ पे कर सकते हैं। और अब कहीं ना कहीं जो रेडिट है वो भी यहाँ पे लेयर टू सॉल्यूशंस के ऊपर मूव कर रहे हैं, जहाँ पे कि इथेरियम की जो स्केलेबिलिटी है वो यहाँ पे आड़े ना आए, क्योंकि हमें पता है कि अभी भी इथेरियम स्लो है और कहीं ना कहीं इसके जो पॉइंट का डिस्ट्रीब्यूशन उसमें फीस का काम और कह सकते हैं पहुँचने के लिए देरी यहाँ पे हो जाती है। तो बेसिकली यहाँ पे इन्होंने खुद का एक सॉल्यूशन डेवलप करा है जिसका नाम है स्केलिंग सॉल्यूशन आर्बिट्रम, और ये बेसिकली काम करेगा इन्हीं पॉइंट सिस्टम के लिए जहाँ पे कि इसको बेटर तरीके से डिजाइन करा जाएगा। बट I think ये थोड़ा सा रुक जाता है तो बेटर था, क्योंकि इथेरियम का नया भी अपग्रेड आ ही रहा है। बट ठीक है, लेयर टू सॉल्यूशन अपनी जगह बेटर है, बट बहुत ज़्यादा मोस्टली चांसेस हैं कि अगर इथेरियम अपने आप को अगले दो साल में बहुत हद तक सुधार लेता है तो ये जितने भी लेयर टू सॉल्यूशन है किसी भी काम के नहीं होंगे, यानी कि इन केस ऑफ इथेरियम, क्योंकि वो खुद ही इतना कैपेबल होगा कि वो लेयर टू सॉल्यूशन से ज़्यादा ट्रांजेक्शन ज़्यादा फास्ट ज़्यादा और कम कॉस्ट के अंदर यहाँ पे कर सकता है। देखते हैं कि लेयर टू सॉल्यूशंस का क्या बेनिफिट हमें मिल पाता है, बट अभी के टाइम पे देखा जाए तो ये चीज़ें हमें देखने को मिल जाती हैं। और जहाँ पे ये लोग लॉन्च करेंगे लेयर टू के रोलअप्स आर्बिट्रम टेक्नोलॉजी के ऊपर, जहाँ पे कि अभी इसको टेस्टिंग करा जाएगा और फिर बाद में जो इथेरियम का मेन नेट है उस पर शिफ्ट यहाँ पे करा जाएगा। तो अगर आपका भी कोई ऐसा काम है जिसमें आपका टोकन इथेरियम पे और आप चाहते हो उसको शिफ्ट करना, तो डेफिनेटली लेयर टू सॉल्यूशन या साइड चेन एक अच्छा सॉल्यूशन है जहाँ पे आपको स्केलेबिलिटी का भी फ़ायदा यहाँ पे देखने को मिल सकता है।
अगली दोस्तों खबर आ रही है कॉइन 98 की तरफ से और इसने 1200 परसेंट के आसपास का गेन दिया है। कॉइन 98 वही है जिसको मैंने वीडियो में कवर करा था, अगर आपको याद हो तो मैंने इसकी वीडियो बनाई थी लगभग एक हफ्ता पहले, ये वाली, जिसमें मैंने बताया था कि इसमें पोटेंशियल है हंड्रेड एक्स को टेस्ट करने का। एंड लगभग लगभग अगर हम बात करें तो यहाँ पे हमें 1200 परसेंट देखने को मिल जाता है, तो थोड़ा सा कम है। लेकिन अगर हम चार्ट्स पे जाके देखें तो यहाँ पर binance पे इसका हाई प्राइस तीन डॉलर तक गया था। इसके अगर स्टार्टिंग प्राइस की बात करें जो कि यहाँ पे बिका है तो वो प्राइसेस हमें जीरो पॉइंट जीरो सेवन से देखने को मिल जाता है और ये प्राइस लगभग तीन डॉलर के आसपास गया था। तो आप समझ सकते हो कि कितना ज़्यादा ये एक रिटर्न है। बॉटम प्राइस आप यहाँ भी देख सकते हैं zero point zero seven five और ऊपर तीन डॉलर तक हाईएस्ट देखने को मिल जाता है। तो अगर आपने इस कॉइन में गए थे तो वेल एंड गुड, आपको एक अच्छी चीज़ मिल जाएगी। इसकी पूरी जो फंडामेंटल एनालिसिस है, मतलब कह सकते हैं इसके जो पूरा फंडामेंटल्स हैं, इस वीडियो में मैंने शेयर करें, जाके देख लीजिएगा। आठ मिनट की वीडियो आपको सारी चीज़ें यहाँ पे क्लियरली समझ आ जाएंगी कि प्रोजेक्ट क्या है और आखिरकार ये करना क्या चाहता है। अगली दोस्तों खबर की बात करें तो दोस्तों ये आ रही है एल सल्वाडोर की तरफ से, यानी कि उनके जो सिटीजन्स हैं और बेसिकली वो लोग यहाँ पे रास्ते पे आके प्रोटेस्ट कर रहे हैं bitcoin के नए लॉ के खिलाफ कह सकते हैं आप, क्योंकि जो इनके प्रेसिडेंट उन्होंने कहा था कि हम bitcoin का ऐसा लीगल टेंडर बनाना चाहते हैं, बट लोग नहीं चाहते कि यहाँ पे वो लीगल टेंडर बने। और इस तरीके के जो आ, कह सकते हैं कि यहाँ पे पूरी चीज़ें भेजी गई हैं, प्लस यहाँ पे जो रोड पे कह सकते हैं क्या बोलते हैं इनको, अनशन या I think यहाँ पे जो प्रोटेस्ट हो रहा है बेसिकली उसमें वही आ रहा है कि नो bitcoin को मतलब हमें लीगल टेंडर या इस तरीके से नहीं बनाना, बट ये बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। अगर ये उसको नहीं बनाते हैं तो कहीं ना कहीं इनकी डिपेंडेंसी पूरी यूएस डॉलर पे टिकी होगी और वो इनकी इकोनॉमी के लिए एक वर्स्ट कंडीशन यहाँ पे बन सकती है आने वाले फ्यूचर में, क्योंकि अभी हमें पता है कि आने वाले टाइम के अंदर बहुत जल्द हो सकता है कि हमें एक बहुत बड़ा क्रैश देखने को मिले पूरी ग्लोबल इकोनॉमी में, जहाँ पे सिर्फ तीन ही चीज़ें सेफ हो सकती हैं, सिल्वर, गोल्ड एंड bitcoin. तो ये चीज़ें जो कि आपको थोड़ा देखना चाहिए। एंड मैं बहुत ज़्यादा हैप्पी हूँ कि bitcoin में इस टाइम पे करेक्शन आ गया, जिस टाइम पे स्टॉक सारे बूम कर रहे हैं, क्योंकि जब स्टॉक मार्केट और ये सब टर्न आएगा तब bitcoin की असली पावर हमें देखने को मिलेगी कि bitcoin जितना गिरता है उससे कितना ज़्यादा वो वहाँ पे बढ़ पाता है। अगली दोस्तों खबर की अगर बात करी जाए तो दोस्तों ये आ रही है एफ टी एक्स के टोकन की तरफ से और ये फाइनली यहाँ पे बी पी ट्वेंटी यानी कि binance स्मार्ट चेन के ऊपर शिफ्ट हो चुका है। तो पहले ये आर सी ट्वेंटी पे था, अब एफ टी एक्स इस पर भी आ गया, तो आपको दोनों तरफ देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर मे भी शायद अब ये binance के ऊपर भी लिस्ट होता हुआ आपको यहाँ पे मिल जाएगा। अगली दोस्तों खबर की बात करें तो ये आ रही है करूरा की तरफ से। करूरा ने यहाँ पे लॉन्च कर दिया अपना खुद का डेक्स, जो कि यहाँ पर है पोल्काडॉट और कुसामा का। और कह सकते हैं कि एक तरीके से अभी जो ऑप्शन हुआ था हमारे पास आई प्रोटोकॉल का कुसामा की चेन पे, उसी का एक साइट आप प्रोजेक्ट यहाँ पे देखने को मिल जाता है, जहाँ पे इन्होंने के एस एम के आर का एक जो पेयर है वो यहाँ पे लॉन्च करा, जिसमें कि इन्होंने पहले ही दिन यहाँ पे 3.4 मिलियन की लिक्विडिटी प्रोवाइड करी है, जहाँ पे 1000 यूनिक लिक्विडिटी प्रोवाइडर्स यानी कि एलपी जो देते हैं वो हमें देखने को यहाँ पे मिले। और अगर आप इनके आ, कह सकते हैं डेस्क पे जाएंगे तो इस तरह मिलेगा। हालांकि मुझे एक्सेस करने नहीं दे रहा है क्योंकि बोल रहा है कि पोल्काडॉट का एक्सटेंशन डालो। गेट इट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से हमें एक्सटेंशन डाउनलोड करना पड़ेगा, बट इतना कोई सेंस बनता नहीं है क्योंकि मैं इसको यूज़ नहीं कर रहा हूँ। बट अगर आप पोलका डॉट या कुसामा के ऊपर हैं और ट्राई करना चाहते हैं तो जाके डेफिनेटली करिए, क्योंकि एक और नया डेक्स आपके पास लिस्ट में आप ऐड हो चुका है। अगली दोस्तों जो खबर आ रही दोस्तों वारी है अमेजॉन की तरफ से। ऊपर आप देख सकते हैं अमेजॉन जॉब्स यहाँ पे लिखा हुआ है, लिंक में भी शायद आपको दिख नहीं रही होगी। तो बेसिकली यहाँ पे डिजिटल करेंसी और ब्लॉकचेन के बारे में बात चल रही है एंड अमेजॉन यहाँ पे हायरिंग कर रहा है उन सभी लोगों के लिए जिनके पास अच्छा खासा टैलेंट है ब्लॉकचेन और इससे रिलेटेड। तो बेसिकली उन्होंने कहा कि हम लोग एक पेमेंट एक्सेप्टेड और एक्सपीरियंस टीम चाहते हैं जहाँ पे कि एक्सपीरियंस लीडरशिप हो, डेवलप करना चाहते हैं amazon digital currency और blockchain strategy and product road map. बहुत ज़्यादा फोकस है, अगर इस पूरी चीज़ में देखेंगे तो ये इसी चीज़ पर फोकस है, Amazon digital currency, blockchain strategy, road map, product. हालांकि ये पब्लिक नहीं होगा, जैसे bitcoin और बाकी करेंसीज पब्लिक हैं, ये प्राइवेट चेन होगी यानी कि डीएलटी आप कह सकते हो, लेकिन सारी चीज़ें बेस एक ही जगह से हैं, बस फ़र्क होता है कि कौन उसकी जो पावर है उसको कंट्रोल यहाँ पे करता है। तो यही सारी चीज़ें यहाँ पे निकल के आई हैं। दस साल प्लस का है, थोड़ा एक्सपीरियंस मांगा है तो ये थोड़ी चीज़ है, बट क्या आप चाहो आपके पास अगर ऐसा कोई एक्सपीरियंस है तो ट्राई आउट कर सकते हो, मे बी अमेजॉन के डिजिटल कॉइन के पार्ट आप यहाँ पे बन जाएंगे। अगली दोस्तों पे खबर आ रही है जेपी मॉर्गन की तरफ से। जेपी मॉर्गन दोस्तों यहाँ पे आ गया है पांच नए प्रोडक्ट लेकर अपने इंस्टीट्यूशन क्लाइंट्स के लिए, जो कि अब यहाँ पे ऑफर करने वाला है। और ये पहला आप कह सकते हैं कि ऐसा फर्स्ट बैंक बन जाता है जो कि यहाँ पे ट्रेडिंग लिमिट्स को अल्ट्रा वेल्थ क्लाइंट्स के हटा के भी और लोगों को यहाँ पे सर्व करने वाले हैं। तो बेसिकली पांच cryptocurrency फंड्स हैं, I think नाम तो यहाँ पे बताया नहीं गए, बट मोस्ट कॉमनली आप वही मान लो, हाँ मिल गई, ये रहा यहाँ पे bitcoin ट्रस्ट, नहीं ये ग्रे स्केल के थ्रू ही I think जाने वाले हैं, जहाँ पे bitcoin trust, bitcoin cash trust, Ethereum, Ethereum classic और फिफ्थ जो है वो थोड़ा भी शायद अप्रूवल में चल रहा है, तो देखते हैं कि क्या चीज़ आती है। पर I think मे भी शायद लाइट कॉइन को यहाँ पे फिर ले सकते हैं, क्योंकि यही मोस्ट कॉमनली पांच कॉइन होते हैं जो सबसे पहले इंस्टीट्यूशंस यहाँ पे पिकअप यहाँ पे करते हैं। लेकिन जेपी मॉर्गन इतना शरीफ नहीं है। जेपी मॉर्गन की अगर हम पिछले पोस्ट की बात करें, तीन साल पुरानी ये पोस्ट है, आर्टिकल आप यहाँ पे देख सकते हो, bitcoin is a fraud and blow up with a JP Morgan boss. JP Morgan boss यानी कि यही पर्सन जिनका नाम I think JP करके कुछ है, यहाँ पे तो अभी मिल नहीं रहा है, तो आप उसको चेक कर लेना। तो बेसिकली उन्होंने यही कहा था कि bitcoin एक फ्रॉड है और ये अल्टीमेट ब्लो अप है अकॉर्डिंग टू जेपी मॉर्गन। और यहाँ पे कहना है कि थिन एयर से बनता है और पीपल जो इसमें जा रहे हैं वो अपने आप को बहुत ज़्यादा होशियार समझ रहे हैं, और तीन साल बाद क्या हो रहा है अब आप कहानी देख सकते हो। तो यही चीज़ें हैं, चलती रहती हैं, इसलिए कहता हूँ इन पर ध्यान मत दो, आप अपना काम करो, अपने हिसाब से करो, आप ज़्यादा इनसे स्मार्ट हो। आगे दोस्तों अगर बात करें तो यहाँ पर आ रही है स्विट्ज़रलैंड से। स्विट्ज़रलैंड का जो एक बहुत बड़ा बैंक है यूबीएस, आपने नाम सुना होगा, ढेरे लोगों के वहाँ पे खाते हैं ब्लैक वाले, तो वो भी है। और यहाँ पर आपको क्लाइंट देखने को मिल रहे हैं जहाँ पे इनका कहना है कि जो क्लाइंट्स है वो क्रिप्टो को लेके फोमो में है। इनका कहना मतलब ये हो रहा है कि देखो बहुत सारे इन्वेस्टमेंट के ऑप्शन हैं, प्रॉपर्टी है, ये है, लेकिन पता नहीं क्यों जो इंस्टीट्यूशंस क्लाइंट इनके पास है वो सब चाहते हैं कि आप हमें क्रिप्टो की सर्विसेज प्रोवाइड करें, और उनका कहना है कि हमें पता है कि ये सारी चीज़ें हैं, और इनका सिंपल सा कहना है कि हमने इन सभी चीज़ों के बारे में सुना है, बट हमें लगता है कि यहाँ पे फोमो हो रहा है क्रिप्टो को लेकर और इंस्टीट्यूशन फोकट में इस चीज़ का फोमो यहाँ पे कर रहे हैं। बाकी क्या है चीज़ें देखते हैं। बाकी इनका कहना है कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा वॉलेटिलिटी है तो हॉनेस्टली हमें एडवाइस नहीं करते कि ऐसी चीज़ें हमें करना चाहिए, बट यहाँ पे फील करते हैं कि इटसेल्फ ये एक अनटेस्टेड असेट क्लास है एंड वॉलेटिलिटी किस मार्केट में नहीं होती, वॉलेटिलिटी नहीं होगी तो प्राइसेस कैसे बढ़ेंगे, जो प्रॉफिट है वो कैसे जनरेट होगा या लॉस कैसे जनरेट होगा और ब्रोकरेज कैसे जनरेट होगी। तो ये सारा काम तो वॉलेटिलिटी के अगेंस्ट ही होता है और ज़्यादा वॉलेटिलिटी होना एक तरीके से फ़ायदेमंद है ताकि आपको लिक्विडिटी ज़्यादा मिलेगी, आप ज़्यादा लिक्विडिटी वहाँ पर कर पाएंगे। हालांकि क्रिप्टो का फील्ड बहुत ज़्यादा वास्ट है, बहुत सारे कचरा प्रोजेक्ट है, बहुत सारे अच्छे प्रोजेक्ट हैं, वो छटाई हो जाएगी आने वाले टाइम के अंदर जैसे ही थोड़ा बियर मार्केट और सारी चीज़ें होती हैं। लेकिन इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पे बैंक जो है वो वो सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं। और इतना ही नहीं, यहाँ पे अगर हम लोग बात करते हैं बिलियनियर थॉमस पिफरी की, जिनकी कंपनी है इंटरैक्टिव ब्रोकर, और ये बेसिकली 1977 में फाउंड हुई थी और अभी अगर इनकी बात करी जाए तो लगभग यहाँ पे 1.33 मिलियन के पास कस्टमर है और 330 बिलियन कस्टमर यहाँ पे इक्विटी में इनके पास यहाँ पे काम करते हैं। अब इनका कहना क्या है कि यहाँ पर ये bitcoin में अपना पैसा डाल रहे हैं और ये बिलीव करते हैं कि इसमें एक छोटा सा यहाँ पे चांस है कि आगे चल के bitcoin जो है वो डोमिनेटिंग करेंसी बन जाएगा। यानी कि आज के टाइम अगर हम डोमिनेट की बात करें तो वो यूएस का डॉलर है, यूरो है, चाइनीज़ युआन है, लेकिन आने वाले टाइम में ये चीज़ यहाँ पे बन सकती है, छोटी ही है बट चलो आशा है तो कभी ना कभी पूरी हो सकती है। अगली दोस्तों खबर की बात करें तो ये आ रही है एक और बैंक की तरफ से, बैंक ऑफ अमेरिका की तरफ से। यहाँ पर इनको अप्रूवल मिल गया है फ्यूचर ट्रेडिंग का, ताकि अपने क्लाइंट को यहाँ पे सर्व कर सकते हैं। एंड यहाँ पे ये भी वही बैंकों में शामिल है जो कि जेपी मॉर्गन यहाँ पे लिस्ट में था। बट अब आप देख सकते हो कि कैसे इनका चीज़ें बदल रही हैं। हालांकि सोर्सेज से पता पड़ा है, एकदम कंफर्म नहीं है, लेकिन अब जब जेपी मॉर्गन ऐसे बड़े बड़े बैंक्स यहाँ पे आ रहे हैं तो बैंक ऑफ अमेरिका पीछे कैसे यहाँ पर रह जाएगा। अगली दोस्तों खबर यहाँ पे आ रही है Mastercard की तरफ से। Mastercard दोस्तों basically simplify payment card offering यहाँ पे करने वाला है cryptocurrency के, जहाँ पे इनके बहुत सारे पार्टनर होंगे, आप देख ही सकते हो, सर्कल, पैक्सोस, अब बिट पे, ऑटो पेमेंट, जहाँ पे की सारी चीज़ आएंगी। और वही है यहाँ पे फ्रैक्शन जो cryptocurrency है वो इनको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी फ्रैक्शन रिड्यूस करने में और काम यहाँ पे करने में। बाकी इनका कहना है कि हम इनांस करेंगे अपनी क्रिप्टो वॉलेट्स को यहाँ पे एक्सचेंजेस से और पार्टनर करेंगे ताकि आप cryptocurrency को फीएट में और फीएट से cryptocurrency में सारी चीज़ों को कन्वर्ट कर सकें। वही वीज़ा वाला फॉर्मूला है, तो और कुछ नया नहीं है, लेकिन हाँ Mastercard भी अब मैदान में कूद चुका है, तो आप देख सकते हैं कि क्या यहाँ पे चेंजेस हो रहे हैं। एंड आज के आखिरी न्यूज़ की अगर बात करें तो ये आ रही है गोल्डमैन सैक्स की तरफ से। अगेन एक और बैंक आपको देखने को यहाँ पे मिल जाता है, जहाँ पे कि ये लोग सेटल करेंगे क्रिप्टो में ईटीपी यूरोप के अंदर, यानी कि जो यूरोप में इनके क्लाइंट्स हैं अब उनको यहाँ पे ईटीपी प्रोवाइड कराएंगे, जहाँ पे कि वो एक्सचेंज ट्रेडेड फंड को यूज़ कर सकते हैं और हेज फंड जो होंगे इनके यूरोप में वो यहाँ पे यूज़ कर पाएंगे। तो धमाकेदार चीज़ें हो रही हैं, सारी हो रही हैं, लेकिन एक चीज़ का मैं अलर्ट दे दूँ आप लोगों को पहले से, ये देखो जितने भी बैंक्स जितनी भी सर्विसेज ऑफर करा रहे हैं ये इसलिए नहीं करा रहे कि उनको फ़ायदा होगा, वो इसलिए करा रहे हैं ताकि वो क्रिप्टो को अपने पास एज अ कस्टडी रख सकें। और जिस तरीके से आज गोल्ड कस्टडी में रखा है और उस पर फीट करेंसी बांटी गई है, Free money, three year money, उसी तरीके से इनका प्लान क्रिप्टो का भी है। तो मैं ये कहूँगा कि अगर आप स्मार्ट हो और आप भले ही इस कैटेगरी में आते हो जहाँ पे कि आप बैंक्स के या इनके ऊपर रिलाई करते हो, तो बिल्कुल भी करने की ज़रूरत नहीं है। आप अपना पैसा अपने पास रखो, अगर वो बैंक में जाता है तो आगे ना पीछे, आज भले ही आपको देखने में अच्छा लग रहा है कि ये बैंक्स हमें ऑफर कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, ये चलो एक कह सकते हैं कि लोगों में अवेयरनेस के लिए बढ़िया चीज़ है कि चलो ये चीज़ें हो रही हैं, लेकिन ये कहीं ना कहीं आगे जाके खतरा बन सकती हैं। तो इस चीज़ का जरूर ध्यान रखें, डिसेंट्रलाइजेशन और सेंट्रलाइजेशन मिक्स ना हो जाए आगे चल के। सो I hope दोस्तों वीडियो आप सभी को पसंद आया होगी। दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद तो प्लीज़ वो वीडियो को लाइक करिएगा। दोस्तों अगर वीडियो पसंद हो तो डिसलाइक करिएगा। चैनल पे दोस्तों फर्स्ट टाइम आए तो दोस्तों सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। साइड में दिए गए नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल के ऊपर क्लिक करें ताकि आप आने वाली सभी वीडियो की इन्फॉर्मेशन प्रॉपर टाइम पे पा सकें। तो मैं मिलता हूँ कुछ इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक have a great day and bye bye.